हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे बायोलॉजी। यहाँ पे मैं क्लास नाइन के बायोलॉजी को डिस्कस करूँगी chapter thirteen skin the jack of all trade. Already इस चैप्टर पे दो वीडियोस बनाए गए हैं, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर जरूर देखें। उसमें हमने सेबेसियस ग्लैंड से पहले के टॉपिक को डिस्कस कर दिया है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, इसके पहले के भी चैप्टर को डिस्कस कर दिया गया है, उसके भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे सेबेसियस ग्लैंड। तो सेबेसियस ग्लैंड को जाने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, ठीक है। यहाँ पर हमने काफ़ी बेटर तरीके से फिगर में दिखा रखा है कि सेबेसियस ग्लैंड यहाँ पर प्रेजेंट होता है, हेयर फॉलिकल के नियर बाय प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो सेबेसियस ग्लैंड जो है उनमें जनरली हमें बेसिक जो पॉइंट्स है वो याद रखने चाहिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल कि सेबेसियस ग्लैंड जो होती है वो हमारे पूरे इंटायर स्किन पे प्रेजेंट होती है, मतलब पूरे स्किन में प्रेजेंट होता है सेबेसियस ग्लैंड, ठीक है। ओके, हाँ, दो चीज़ों पे वो प्रेजेंट नहीं हो, दो जगहों पे प्रेजेंट नहीं होता है, जैसे कि सोल और पाम। सोल और पाम में सेबेसियस ग्लैंड नहीं प्रेजेंट होता है क्योंकि वहाँ पे कोई हेयर फॉलिकल होते नहीं है, हेयर होती नहीं है, ठीक है। और ये जनरली एग्जिस्ट करता है near the near the hair follicle, hair follicle के नियर बाय ये एग्जिस्ट करता है, जैसा कि पिक्चर में भी आप देख पा रहे हो, ठीक है। ये एक्चुअली ग्लैंड जो सिक्रीट होता है सेबेसियस ग्लैंड से, वो क्या सिक्रीट होता है, तो सीबम। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि किस टाइप के ग्लैंड, सेबेसियस ग्लैंड से किस टाइप के, किस टाइप का, आ, क्या किस टाइप के ऑयल सिक्रीट होते हैं, तो याद रखो सीबम, जो कि आपके बुक में भी दे रखा है, सीबम सिक्रीट होता है, ठीक है। ये एक्चुअली मिक्सचर होता है किसका, लिपिड्स और वैक्स का। ये मिक्सचर होता है किसका, lipid, lipid, lipids and wax का, इसका ये मिक्सचर होता है, ठीक है, ये याद रखना है। नाउ अगर हम बात करें इनका मेन फंक्शन क्या है, सीबम का क्या काम होता है, तो पहला काम होता है कि ये हमारे स्किन को ड्राई होने से बचाता है। ये just like a lubricant and lubricant की तरह काम करता है, जिसके वजह से आपके स्किन में क्रैकिंग नहीं आती, और साथ ही साथ ये जस्ट लाइक एक लेयर फॉर्म करता है जो वाटर प्रूफ का, वाटर प्रूफ की तरह काम करता है, ठीक है। नाउ अगर हम बोल सकते हैं सेकेंड पार्ट में कि एंटी माइक्रोबियन एक्शन देता है, मतलब कहने का मतलब किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म को स्किन पे ग्रोथ होने से क्या करता है, ये रोकता है। थर्ड पॉइंट हम बोल सकते हैं कि ये हमारे हेयर फॉलिकल जो है उसको फ्री रखता है डस्ट, जर्म्स और स्किन डेब्रिस से, उसको बचा कर रखता है, प्रोटेक्ट कर कर रखता है हेयर फॉलिकल को, आ, कौन, सीबम, ठीक है। तो चलिए अब इसके बाद कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट जान लेते हैं कि जो सीबम होता है, सीबम जो होती है, सीबम का जो प्रोडक्शन होता है वो किसके कंट्रोल में होता है, सीबम का जो प्रोडक्शन है वो किसके कंट्रोल में होता है, तो याद रखना सेक्स हार्मोन्स के कंट्रोल में होता है, ठीक है।
और एग्जैक्ट अगर लोकेशन की अगर हम बात करें कि जो हमारा सीबेसियस ग्लैंड है वो कहाँ पर लोकेटेड है, तो याद रखना है ये मिड डर्मिस जो होता है, डर्मिस का मिड जो पार्ट है ना वहाँ पे प्रेजेंट होता है, बोल सकते हो almost near by the hair follicle, ठीक है। और साथ ही साथ सीबम जो होती है, अगर सीबेसियस ग्लैंड अगर मान लो क्लोज्ड हो जाती है, सीबम ग्लैंड जो है, सीबेसियस जो ग्लैंड है वो क्लोज्ड हो जाती है, तो क्या होगा, ऑयल तो बनती रहेगी, ऑयल पास नहीं हो पाएगा, मतलब स्किन पर आ नहीं पाएगा ऑयल, तो क्या होगा कि वो काफ़ी ज़्यादा सीबम बनाते जाएगा, जिसके वजह से क्या होगा कि आपका जो सेबेसियस ग्लैंड है वो स्वेल कर जाएगा। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो कि मैंने यहाँ पे डिस्कस कर दिया। तो चलो आपके बुक में क्या-क्या पॉइंट दे रखा है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो पहला यहाँ पे देखते हैं सेबेसियस ग्लैंड में बोल रखा है this branches gland usually open into the hair follicle. ये कहाँ से ओपन होता है, तो हेयर फॉलिकल से ओपन होता है, through the through though sometimes they even open directly to the outside. Sometime क्या होता है, ये ओपन होता है directly to the outside. They give out an oily secretion called sebum. एक ऑयली सिक्रेशन, अ, बाहर निकलती है स्किन के सरफेस पे, उसको हम क्या बोलते हैं, सीबम बोलते हैं। Which make the hair and outer surface, surface of the skin oily. ये क्या करता है हमारे हेयर को और साथ ही साथ हमारे स्किन का जो सरफेस है उसको क्या बनाता है, ऑयली बनाता है। सीबम जो होता है उसको ऑयली करता है, मतलब बहुत सकते लुब्रिकेंट प्रोवाइड करता है। And water proof to keep the epidermis, uh, supple, जिसके वजह से क्या होता है वाटर प्रूफ भी बना देता है हमारे अपर स्किन को, और साथ ही साथ हमारे लुब्रिकेंट की वजह से जो सीबम में एक प्रकार का ऑयल है उसकी वजह से क्या होता है, एपिडर्मिस जो हमारा सबसे आउटर सरफेस होता है स्किन का उसको काफ़ी कोमल सॉफ्ट बनाकर रखता है। सेपल का मतलब वही है। And to prevent loss of water by evaporation, और साथ ही साथ वाटर जो एवेपोरेट होता है उससे भी बचाता है। लॉस ऑफ वाटर को भी ये क्या करता है, वाटर का जो एवेपोरेशन होता है उसे भी, उसे, उसे भी ये रोकने का काम करता है, ठीक है। In cold and dry weather the skin में बिकम्स रफ। आपने देखा होगा कोल्ड या फिर ड्राई वेदर होता है तो उस केस में आपकी जो स्किन होती है काफ़ी रफ हो जाती है। लीफ अ पाउडरी सरफेस, और उसमें से एक पाउडरी सरफेस निकलती है। व्हेन द स्क्रैच, जब आप उसको स्क्रैच करते हो तो ऐसा होता है। This is due to the reduce secretion of oil from the sebaceous gland. ऐसा इसलिए होता है कि विंटर में जो सेबेसियस ग्लैंड के जरिए जो सीबम, अ, सीबम निकल रही थी ऑयली पार्टिकल्स, वो क्या होती है उसका निकलना कम हो जाता है, ठीक है, जिसके वजह से लुब्रिकेंट उतने बेटर तरीके से हमारे स्किन के सरफेस को नहीं मिल पाता है। इसके वजह से हमारी जो स्किन है काफ़ी ड्राई हो जाती है और जब आप उसको स्क्रैच करते हो तो पाउडरी टाइप के सबस्टांस उसमें से निकलते हैं। In how and, uh, in hot and humid weather the skin become extra oily. जब आप हॉट और ह्यूमिड वेदर की बात करते हो उस समय हमारी जो स्किन जो होती है वो उसमें काफ़ी ज़्यादा, अ, एक्स्ट्रा ऑयल आ जाता है due to the increase in the secretion of sebum. Sebum का जो सिक्रेशन है वो काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से की वजह से आपके हॉट और ह्यूमिड वेदर में आपके स्किन काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑयली दिखाई पड़ती है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट यहाँ पे हम देखेंगे there there three common problems related to sebaceous gland. तीन प्रॉब्लम्स ऑकर होते हैं सेबेसियस ग्लैंड की वजह से। पहला क्या है पिंपल्स, थर्ड सेकंड क्या है एक्ने और थर्ड क्या है ब्लैक हेड। तो पिंपल्स को पहले देख लेते हैं। Sebum accumulates causes a growth of bacteria. Sebum जो होता है एक्युमुलेट्स करता है caused growth of bacteria. Bacteria growth के लिए मतलब बोल सकते हो ये हेल्पफुल होता है क्योंकि इसमें न्यूट्रिएंट न्यूट्रिटिव पाए जाते हैं। तो ऑफकोर्स बैक्टीरिया को जो चीज़ें चाहिए वो मिल रही है तो वहाँ पे वो ज़्यादा बेटर तरीके से ग्रो अप हो सकते हैं, ठीक है। Get infected and result into the formation of boil and and pimples. मतलब बोला जा रहा है कि अगर वो इन, इसके वजह से क्या होता है कि वो इन्फेक्टेड हो जाता है और उसके वजह से क्या होता है वो थोड़ी स्वेल कर जाती है और पिंपल्स वहाँ पर निकल आता है। एकने की अगर बात करें तो sebaceous gland get inflamed due to hormone influences. Sebaceous gland जो है प्रभावित होता है, आ, मतलब बोल सकते हो प्रभावित होता है, जिसके वजह से क्या होता है कि हार्मोन में चेंजेस आने के वजह से ये थोड़ी सी क्या हो जाती है, उसमें सूजन आ जाता है। मतलब सेबेसियस ग्लैंड में क्या हो जाती है, सूजन आ जाती है। It is one of the common adolescence problem. जो एडल्सेंस होते हैं उनमें काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम पाया जाता है कि जैसे जैसे, क्योंकि हम जैसे जैसे एडल्सेंस होते जाते हैं, एडल्सेंस एज में आते हैं, वैसे वैसे हमारे हार्मोन्स में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आता है। तो हार्मोन्स में चेंजेस के वजह से सेबेसियस ग्लैंड काफ़ी बार क्या हो जाती है, सूज जाती है, जिसके वजह से एक्ने होता है, ठीक है। नाउ आते हैं ब्लैक हेड में। Sebaceous gland of of the face get enlarge due to the accumulated sebum. मतलब सेबेसियस जो ग्लैंड होता है ऑफ द फेस का गेट इनलार्ज, वो काफ़ी बड़ा हो जाता है due to the accumulated sebum. काफ़ी ज़्यादा सीबम का संग्रह होने के वजह से आप बोल सकते हो कि वो काफ़ी ज़्यादा स्वेल कर जाता है। On oxidation melanin and sebum give it a black colour. जो ऑक्सीडाइज्ड जो मेलानिन जो होती है, आ, मतलब ऑक्सीडेशन जो मेलानिन में हो जाता है एंड सीबम में, सीबम और मेलानिन में क्या हो गया, ऑक्सीडेशन होने की वजह से क्या हो गया कि यहाँ पर ब्लैक कलर फॉर्म्ड हो जाता है। इसी को हम क्या बोलते हैं, ब्लैक हेड, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने तीन जो प्रॉब्लम्स ऑकर होते हैं सेबेसियस ग्लैंड से वो हमने यहाँ पर डिस्कस कर दिया। आज यहीं तक, लेकिन इससे पहले हम कुछ यहाँ पर जो मैंने पिक्चर बना रखा है, पिक्चर मैंने यहाँ पर डाल रखा है, उस पिक्चर को जरा देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये हमारा पूरा स्किन वाला पार्ट है, ठीक है, ये हमारा एपिडर्मिस पार्ट है, ये हमारे हेयर वाला जो पार्ट है, अपर पार्ट हेयर शाफ्ट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि ये है, हेयर है, ये हमारा स्किन सरफेस है और यहाँ पर हमारा क्या प्रेजेंट है, सीबम प्रेजेंट। सीबम देखो यहाँ पर प्रोड्यूस हो रहा है, मतलब सेबेसियस ग्लैंड के जरिए, ठीक है। और ये हमारा जो पार्ट यहाँ दिखाई दे रहा है वो हमारा क्या है, सेबेसियस ग्लैंड है। और ये हमारा हेयर फॉलिकल है, जो, जो हेयर होता है, हेयर रूट्स जो होते हैं उनके आउटर लेयरिंग होती है, that is nothing but hair follicle, ठीक है। इसके बारे में हमने प्रीवियस क्लासेस में डिस्कस करा है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो जाकर देखिए, उसमें आप चीज़ें काफ़ी बेटर तरीके से समझ पाओगे कि हेयर फॉलिकल है क्या, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, बाय।